सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। आज इस डिस्कशन के अंदर, इस शॉर्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं डिप्लोमा एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन की, डिप्लोमा IFRS Registration की। आप में से जो भी रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं और अपना दिसंबर 2024 या जून 2025 के अंदर आप डिप्लोमा एग्जामिनेशन अगर आप प्लान कर रहे हैं देने के लिए, तो उनके लिए ये जो वीडियो है बहुत रेलेवेंट होगा, because यहाँ पर मैं आपसे जो process of registration of examination है वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा और साथ ही में आपको मैं ये भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ और मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि Aldine CA जो है अब एक ACCA approved learning partner है और ACCA recognise करता है कि आ, हम लोग आ, किस तरह से ACCA qualification और डिप्लोमा IFRS qualification की तरफ आ, मिलकर के काम कर रहे हैं। ठीक है, तो आ, इस चीज़ के लिए आ, मैं अपनी पूरी टीम को भी आ, आ, उनके सपोर्ट के लिए उनको मैं बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। बट येस, जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है इस डिस्कशन का कि आप अगर डिप्लोमा एग्जामिनेशन के लिए रजिस्टर करते हैं तो किस तरह से आप उस प्रोसेस को फॉलो करते हैं और जो भी रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं उनके साथ हम लोग एक कोड शेयर करेंगे जिसके अंदर उन्हें जो ACCA का रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, you know, वो किस तरह से वो डिस्काउंटेड फ़ी होगा, वो मैं, वो भी मैं हम लोग सेपरेटली शेयर करेंगे। ठीक है, आपको करना क्या है, क्योंकि सब कुछ ऑनलाइन फॉर्मेट है, आपको अपना जो इनिशियल रजिस्ट्रेशन करना है वो ऑनलाइन ही करना है ACCA के पोर्टल पर। तो जो वेबसाइट है वो है A C C A global dot com, जो आप यहाँ पर अपनी स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं सामने। A C C A global dot com पर जब आप जाते हैं तो आप यहाँ पर जब आप टॉगल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा आर क्वालिफिकेशंस का एक टैब दिखेगा। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है ACCA accountancy qualifications. ठीक है, ACCA accountancy qualification select करना है और ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा इस पेज पर, जहाँ पर आपको वैरायटी ऑफ क्वालिफिकेशंस नज़र आएंगे। ACCA qualification है, उसके अलावा foundation level qualification, Oxford Brookes BSc degree. ACCA आप लोग जानते ही हैं कि बहुत क्वालिफिकेशंस ऑफर करता है। हमारे लिए जो रेलेवेंट है अभी डिस्कशन के लिए वो है डिप्लोमा IFRS। ठीक है, Dip IFR या diploma in international financial reporting. ठीक है, उसका कुछ ब्रीफ इंफॉर्मेशन दिया गया है। I talk about the details, but आप रीड मोर पर जाकर के जब आप गो थ्रू करते हैं तो ये बात करता है इस क्वालिफिकेशन की कि क्या क्या एग्जैक्टली इस कोर्स के अंदर कवरेज है, सिलेबस क्या है, कौन कौन एलिजिबल है, एग्जाम कब होता है, वो सब हम अपने कोर्स के अंदर वैसे भी डिटेल में डिस्कस करते हैं, तो मैं यहाँ पर नहीं जाना चाह रहा हूँ। स्ट्रेट फॉरवर्ड में जंप करूँगा। यहाँ पर जब आप देखेंगे नेक्स्ट का एक टैब है, यहाँ पर रेलेवेंट क्वालिफिकेशंस की बात आ रही है, मैं आपसे थोड़ी देर में उसके बारे में भी बात करूँगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो मल्टीपल टैब्स हैं, बेसिकली वो डिप्लोमा के बारे में डिटेल दे रहा है कि ओवरव्यू क्या है, किसके लिए है, कैसे काम करता है, course details, exam date and fees, उसके अलावा और भी चीज़ें हैं। ठीक है, यहाँ पे टेम्पलेट हमें मालूम है कि चार क्वेश्चंस होते हैं, पच्चीस मार्क्स का एक एक क्वेश्चन होता है एंड ऑल that stuff. ठीक है, आपकी जो एग्ज़ाम डेट फीस वगैरह है वो सब यहाँ पे रेफरेंस दी गई है। स्पेसिफिकली इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, अगर आप दिसंबर 24 का प्लान कर रहे हैं, जून का सिटिंग तो कंप्लीट हो चुका है, तो सेवन्थ अक्टूबर आपके लिए लास्ट डेट है जब आप इसको अपना पेपर वर्क कंप्लीट करें। Of course it is expected, it is desirable कि आप उसे जल्दी कर लें। I think August September month के अंदर भी आप कर लेते हैं तो कोई चैलेंज नहीं है। इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस को कंप्लीट करने का कि आप एक टारगेटेड अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, आपका थॉट यह है कि मैंने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो नेचुरली मुझे एग्जाम तो देना ही है, तो आप अगर डेफर करते भी हैं तो इस थॉट प्रोसेस से कीजिए कि मैं अभी तैयारी कर रहा हूँ, ठीक है, और अगस्त एंड तक या सितंबर फर्स्ट वीक तक मैं एब्सोल्युटली श्योर हूँ कि मुझे एग्जामिनेशन देना है और उस समय आप प्लान करें। ठीक है, अगर आप अभी अनसर्टेन हैं तो फोकस कीजिए कि आप समय निकाल पा रहे हैं, पढ़ पा रहे हैं और एट the earliest अपना जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट कर सकें। ठीक है, seventh October of course last date है, उतना लेट मत रखिएगा क्योंकि लास्ट मोमेंट पे ये चैलेंजेस आ जाते हैं कि ACCA का जो वेबसाइट है वो थोड़ा स्लो हो जाता है, अननेसेसरी एक अनड्यू प्रेशर क्रिएट हो जाता है। तो it is required, it is expected, it is requested rather कि आप थोड़ा सा टाइमली अपना रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लें। ठीक है, ओके, सो अगर आप नेक्स्ट करते हैं, प्रोसीड करते हैं फर्दर, तो आपको ये सारा का सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। मैं फाइनल नेक्स्ट पर आने वाला हूँ जहाँ पर ये मुझे एग्ज़ाम बुकिंग करनी है। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे कि जब आप रजिस्टर करते हैं, मेरे लिए बटन जो रेलेवेंट है वो ये है जहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाई now. उससे पहले, उसके पास उसके पास आने से पहले आप ध्यान रखना चाहेंगे आपके पास दो डॉक्यूमेंट्स रेडी होने चाहिए। एक है आपका आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है, आइडेंटिटी प्रूफ के अंदर आम तौर पे, ठीक है, आपका जो पासपोर्ट है वो कॉमनली एक्सेप्टेबल है। अगर आप पासपोर्ट कैरी नहीं कर रहे हैं या पासपोर्ट आपका एक्सपायर्ड है तो आप आधार कार्ड यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो अपना ड्राइविंग लाइसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा कोई भी एक डॉक्यूमेंट चल जाएगा, लेकिन क्लीन विजिबल हो, क्लियरली विजिबल हो, ये आप बिल्कुल ध्यान रखना चाहेंगे, एक बेसिक एक्सपेक्टेशन है। दूसरी चीज़ जो है आपको चाहिए आपका वर्क एक्सपीरियंस फॉर्म, ठीक है। मैं इसे क्विकली एक बार ही फ्लैश कर रहा हूँ यहाँ पर कि वर्क एक्सपीरियंस फॉर्म बेसिकली कह क्या रहा है। Okay, you must be aware of it कि ACCA का जो डिप्लोमा एग्जामिनेशन है वो आप only after meeting some experience आप क्वालिफाई कर पाते हैं, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं होते हैं, ठीक है। दो या तीन साल का एक्सपीरियंस होता है, अदरवाइज अगर आप एक क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं या क्वालिफाइड कॉस्ट अकाउंटेंट हैं तो बेसिस your degree आप एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप मान लीजिए आपने बीकॉम कंप्लीट किया हुआ है तो आपका एक रेलेवेंट एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जाएगा, ठीक है, दो या तीन साल का, डिपेंडिंग ऑन आपका बेस क्वालिफिकेशन क्या है। और जो रेलेवेंट एक्सपीरियंस है, ध्यान रखिएगा कि वो रिफ्लेक्ट करे, आपका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो रिफ्लेक्ट करना चाहिए कि आप अकाउंटिंग डोमेन में हैं, ठीक है। जैसे कई बार ऐसा होता है कि कोई स्टूडेंट हैं जो आ, किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं और उनका जो डेजिग्नेशन है, जो एक्सपीरियंस लेटर वो आ, अपने you know organisation से लेकर के आते हैं, वहाँ पर मेंशन होता है एग्जीक्यूटिव, ठीक है। चाहे वो फाइनेंस की फील्ड में या वो अकाउंट्स की फील्ड में काम कर रहे हैं, लेकिन अगर एग्जीक्यूटिव लिखा है तो ये रिस्क हो जाता है कि ACCA शायद उसे रेलेवेंट एक्सपीरियंस नहीं मानेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि आप जो अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट सबमिट कर रहे हैं वहाँ पे कहीं ना कहीं पे अकाउंट्स की रेफरेंस आ रही हो या फाइनेंस की रेफरेंस आ रही हो, ठीक है, वो रेलेवेंट एक्सपीरियंस के लिए बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आपकी एलिजिबिलिटी का क्वेश्चन हो जाएगा। ओके, ये जो एक्सपीरियंस फॉर्म है जो आपने देखा, ये ACCA के पोर्टल पे ही आप डाउनलोड कर लेते हैं, इसको भी फिल करके अपलोड किया जाना है, ठीक है। इसके अंदर जो बेसिक एट्रीब्यूट है, जो बेसिक उन्होंने इंफॉर्मेशन मांगी हुई है, वो नाम की मांगी हुई है। लेट से मैं अपना नाम डालता हूँ यहाँ पर, डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। Let me put my actual date of birth two four one seven eight. Certificate ID मेरे लिए रेलेवेंट नहीं है। ईमेल आईडी जो मुझे अपना डालना है, एक्स वाई जी जो भी होगा एट, ठीक है, ये सब टाइप हो जाता है। मेरे लिए जो रिलेवेंट है आपको बताना या इस इस फॉर्म को डिस्कस करना, वो ये है कि इन तीनों में से मुझे कौन सा सेक्शन टिक करना है, ठीक है। तीन ऑप्शंस दी गई हैं, two years of relevant accounting experience and a relevant degree, okay, two years of relevant accounting experience and ACCA certificate in IFR, International Financial Reporting, या three years of relevant accounting experience. Okay, ध्यान रखिएगा अगर आप क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं या कॉस्ट अकाउंटेंट हैं तो आपका जो पहला ऑप्शन है वो रेलेवेंट हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आपने मान लीजिए बी कॉम ऑनर्स किया हुआ है और तीन साल का आप अकाउंटिंग एक्सपीरियंस कैरी कर रहे हैं तो थर्ड ऑप्शन एप्लीकेबल हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन आमतौर पर रेलेवेंट नहीं है क्योंकि आ, ऐसे कम स्टूडेंट्स होते हैं, ऐसे कम पार्टिसिपेंट्स होते हैं जो पहले सर्टिफिकेट इन आईएफआरएस कर रहे हैं, उसके बाद डिप्लोमा के लिए प्लान कर रहे हैं। ये आमतौर पे सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल होगा जिन्होंने सर्टिफिकेट आईएफआरएस प्रोग्राम कर लिया होगा एसीसीए से, ठीक है। तो या तो पहला ऑप्शन लगेगा या फिर थर्ड ऑप्शन लगेगा, वो आपको ध्यान रखना है कि आप किस कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं। साथ ही के साथ में आप ये इंफॉर्मेशन भी देंगे, मान लीजिए मैं तीन साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस की बात करता हूं, तो आपने कब से कब तक काम किया है रेलेवेंट एक्सपीरियंस के अंदर, आप वो रेफरेंस देंगे। ओके, आ, समझने वाली बात यह है कि मान लीजिए आपने जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप अभी काम कर रहे हैं, मान लीजिए आपने वहां पर एक साल काम किया और इससे पहले ऑर्गेनाइजेशन में आपने वहां पर दो साल काम किया, तो आपके लिए वो दोनों सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो तीन साल का एक्सपीरियंस तभी काउंट किया जाएगा, ठीक है। तो दोनों सर्टिफिकेट साथ में लगेंगे, ओके। लेकिन मान लीजिए आप अपने करंट ऑर्गेनाइजेशन में एक साल तक काम, एक साल से काम कर रहे हैं और पिछले ऑर्गेनाइजेशन में आपका एक्सपीरियंस लेट से पांच साल का है, ठीक है। तो अगर आप पिछले साल का पांच साल का, पिछले ऑर्गेनाइजेशन का पांच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे आप अटैच कर देते हैं, सर्टिफिकेट अटैच कर देते हैं, तो आपको करंट ऑर्गेनाइजेशन के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है क्योंकि आप तीन साल का एक्सपीरियंस है वो कंप्लीटली मीट कर रहे हैं, ओके। यही अगर आप मान लीजिए एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट है तो आपको जो मेंबरशिप सर्टिफिकेट है वो सफिशिएंट होता है। आप उसके बदले अपना आर्टिकलशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आपने बीकॉम किया हुआ है, सीए आप कंप्लीट नहीं कर पाए लेकिन आपने आर्टिकलशिप कंप्लीट कर ली है, ठीक है, तो भी आप एलिजिबल होते हैं और कैटेगरी नंबर थ्री में आ जाते हैं जहां पे आपको थ्री साल, तीन ईयर्स का, तीन साल का रेलेवेंट एक्सपीरियंस काउंट हो जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा आपको तीन साल के एक्सपीरियंस को मैच करना है, ठीक है। आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन देने की जरूरत नहीं है because उसकी कोई रेलेवेंस, उसकी कोई सिग्निफिकेंस यहां पर नहीं होती है, ठीक है। बेसिस that आप बेसिकली क्या करेंगे, आप यहां पर ये फॉर्म जब कंप्लीट कर लेते हैं, यहां पर आप agree to above terms, basic सी बात है, प्रिंट करके सिग्नेचर कीजिएगा, ठीक है, और इसका एक पीडीएफ रख लीजिएगा, ओके। ये फॉर्म आप फिल करेंगे, मैन्युअली फिल करेंगे, टाइप भी कर सकते थे, लेकिन इसे आप साइन करने के लिए इसे आप प्रिंट कीजिएगा, साइन कर दीजिएगा मैन्युअली, और उसके बाद जाकर के आप इसे अपलोड कर रहे होते हैं उस एप्लीकेशन पे जहां पर मैं आने वाला हूं। सो बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, एक एक्सपीरियंस कंफर्मेशन फॉर्म दे रहे हैं, अपना आईडी दे रहे हैं जो हमने थोड़ी देर पहले बात की। उसके अलावा जो आपका एक्सपीरियंस का जो प्रूफ है, ठीक है, चाहे वो आपका सीए का मेंबरशिप सर्टिफिकेट है, चाहे वो आपका आर्टिकलशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट है, या फिर आपका वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, आप उसे भी अपलोड कर रहे होते हैं, ठीक है। उसके बिना आपके एप्लीकेशन के ऊपर क्वेरी आने के चांसेस हो जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है इस चीज़ का कि आप ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट करेंगे, ठीक है। मान लीजिए मैंने इस फॉर्म को कंप्लीट कर लिया और अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहां पर इसे अप्लाई नाउ पे जा रहा हूं, ठीक है। अप्लाई नाउ पे वो मुझे फिर से बात करता है कि इंश्योर कर लीजिए कि आपका जो प्रूफ ऑफ आइडेंटिफिकेशन है, अगर कोई ट्रांसक्रिप्ट है इंग्लिश में नहीं है तो नेचुरली उसका एक ट्रांसक्रिप्ट आना चाहिए। उसके अलावा आपका जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो आपका यहाँ पर रेलेवेंट हो जाता है, ठीक है। वो सजेस्ट करता है आप किस तरह से पेमेंट भी कर सकते हैं, वो सब चीज़ें हैं, ओके। और अगर मैं यहाँ पर नीचे की तरफ आता हूँ तो I am just simply saying it to get started, ठीक है। गेट स्टार्टेड के अंदर टाइटल ले लेते हैं, लेट से मिस्टर, यहाँ पर मैं अपना फर्स्ट नेम, लेट से मैंने लास्ट नेम यहाँ पे के आर चावला लिख दिया या कुमार चावला। ईमेल आईडी मैं अभी के लिए एक फिक्टिशियस ईमेल डाल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये मैंने डाल दिया है, इट शुड एक्सेप्ट इट, करना तो चाहिए। Okay, I think so it has accepted it now. हम्म, मैंने एक फिक्टिशियस आईडी डाल दिया अभी के लिए, Amit dot Chawla at something, ठीक है। उसके बाद मुझसे ये डेट ऑफ बर्थ वगैरह पूछेगा, let me just put that, कुछ भी रैंडम में डाल रहा हूँ, इसके अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुझे। जनवरी 1981, gender of course male, nationality मैं टाइप करूँगा तो इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, Indian, okay, place of residence India. यहाँ पे मुझसे वो एड्रेस पूछ रहा है, type to select address, preferably आप मैनुअली एंटर कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैं डालता हूँ तो जो भी मेरे घर का एड्रेस होगा, वो मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया। ध्यान रखिएगा कंप्लीट एड्रेस भेजना है आपको या अपडेट करना है, बिकॉज आपका जो फिजिकल सर्टिफिकेट है after you clear your examination, ठीक है, वो इसी एड्रेस पर आना है। तो इस एड्रेस को लेकर के कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। पोस्टल जिप कोड 85 आ गया। मोबाइल नंबर मैं एक नंबर डाल रहा हूँ यहाँ पर, लेट्स से मैंने एक नंबर डाल दिया, सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है। यहाँ पे मेरी डिटेल्स ऑब्वियसली ACCA के पोर्टल पर कैप्चर हो गई हैं। यहाँ मुझसे वो पूछ रहा है कौन सी क्वालिफिकेशन के लिए आप जा रहे हैं, foundation in accountancy, ACCA qualification या diploma in IFRS। Of course मैं डिप्लोमा यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, क्वालिफिकेशन सिलेक्ट कर ली है और मैं यहाँ पर आगे बढ़ रहा हूँ। Okay, here it would ask you for your identification proof and the entry requirement. So मैं अभी के लिए एक रैंडम फाइल डाल रहा हूँ, मेरे पास अभी हैंडी नहीं है मेरा जो आइडेंटिफिकेशन प्रूफ है, बट यहाँ पर मेरे पास अलग-अलग टेम्पलेट्स हैं कि मैं उसे Word file, PDF, TIF, JPG, GIF वगैरह में डाल सकता हूँ। सिमिलरली एंट्री रिक्वायरमेंट्स के अंदर मेरा जो, अ, एनरोलमेंट फॉर्म है जो हम लोगों ने अभी देखा था, प्लस जो मेरा एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो कंबाइन करके डल जाएगा। तो मैंने अभी के लिए एक नंबर यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन डाल दी है। सेव एंड कंटिन्यू हो गया। उसके बाद ये मुझे कह रहा है कि आप इसको वैलिडेट कर लीजिए, दैट व्हाट इट इज़। यहाँ पर आपका जो एक्चुअल फीस है वो 89 स्टर्लिंग होता है, 89 पाउंड्स होता है, जो करीब करीब 9000 रुपये होता है, राइट। जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं Aldine CA के, we will be sharing a code with them, और उस कोड के बेसिस पर आपकी जो, अ, रजिस्ट्रेशन फीस है वो रिड्यूस होकर के 30 पाउंड्स पर आ जाती है। अ, अंटिल लास्ट ईयर ये जो फीस थी, अ, अंटिल लास्ट ईयर जो फीस थी वो थी, अ, करीब करीब वो 20 पाउंड्स थी पहले, अ, 2000 के आसपास की थी, पर इस साल ACCA ने फीस बढ़ा करके 3000 रुपये कर दी है, ठीक है। तो जो भी वो कोड है हम लोग आपसे वो सेपरेटली शेयर करेंगे और मैं उसे यहाँ पे अप्लाई कर दूंगा तो ये फीस अपने आप कम हो जाएगी। और यहाँ पर मुझे इसको नेसेसरली कंफर्म करना है कि मैं जो बाय लॉज और कंडीशंस है, ऑफकोर्स आप इसे व्यू कर सकते हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या हैं, ठीक है। और after that I can go to the payment, ठीक है। कोड मैं यहाँ पर शेयर नहीं कर रहा हूँ, कोड हम लोग जो है हमारे जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं उनके साथ शेयर करेंगे। और after this is done it would simply ask me for a payment. अलग अलग फॉर्मेट्स हैं, ठीक है। मैं कार्ड पेमेंट कर सकता हूँ, अपना एक, अ, क्रेडिट कार्ड के साथ मैं उसे, अ, पे कर सकता हूँ एंड ऑल दैट स्टफ, ठीक है। तो ये प्रोसेस आपको, अ, फॉलो करना है। अ, अपने डॉक्यूमेंट्स हैंडी रखिएगा अपने पास, जो हम लोगों ने बात की है कि, अ, आपका आईडी प्रूफ, आपका जो एक्सपीरियंस फॉर्म है जो हमने अभी देखा, जो सबमिट करेंगे, प्रिंट करके साइन करके उसको स्कैन कर लीजिएगा अलॉन्ग विद योर you know experience certificate या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट या आपका जो एज अ सी ए या कॉस्ट अकाउंटेंट आपका जो मेंबरशिप सर्टिफिकेट है वो भी चल जाएगा, आपका आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस भी काउंट हो जाएगा। तो इस तरह से आपको प्रोसीड करना, राइट। तो this is the process that you should follow. और कोई भी क्वेरी है तो आप डायरेक्टली रीच कीजिएगा at our respective numbers at fingap dot com. And सभी को uh, मेरी तरफ से बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक विशेज़ हैं एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए। आपकी कोई भी क्वेरीज हैं आप डायरेक्टली info at fingap dot com पर भी ईमेल डाल सकते हैं या फिर डायरेक्टली आप मुझे रीच कर सकते हैं on my WhatsApp number as well, right. तो सब लोगों को uh, मेरी तरफ से फिर से बहुत बहुत बेस्ट विशेज़ हैं एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन के लिए। Good luck, do very well and all the best. Thank you very much.